राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav के लिए आज का दिन बेहद ही अहम है। चारा घोटाला मामले में lalu yadav की जमानत रद्द करने वाली सीबीआई की याचिका पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। चारा घोटाला मामले में सीबीआई ने 18 अगस्त को झारखंड हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी, जिसे कोर्ट ने मंजूर कर लिया था। सीबीआई ने याचिका में कहा है कि झारखंड हाईकोर्ट के जमानत के आदेश का आधार ही गलत है। lalu yadav ने सजा के मुताबिक समय जेल में नहीं बिताया है। वहीं दूसरी तरफ आईआरसीटीसी मामले में जमीन के बदले रेलवे में सरकारी नौकरी देने के आरोप में राउज एवेन्यू कोर्ट में बहस भी होगी। इसमें lalu yadav के अलावा बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, राज्यसभा सांसद मीसा भारती समेत अन्य के खिलाफ सीबीआई की ओर से दलील रखी जाएगी। केस में आरोप तय करने के लिए मामले में बहस होगी। चारा घोटाला मामले में lalu prasad yadav ने सुप्रीम कोर्ट में सीबीआई की याचिका का विरोध किया है। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल जवाब में lalu prasad yadav ने अपनी जमानत रद्द करने की सीबीआई की याचिका खारिज करने को कहा है। सीबीआई की याचिका के जवाब में लालू प्रसाद का कहना है कि सजा निलंबित करने के हाईकोर्ट के आदेश को केवल इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि सीबीआई इस फैसले से असंतुष्ट है। हाईकोर्ट के फैसले में हस्तक्षेप करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हाईकोर्ट का फैसला सामान्य सिद्धांतों और समान नियमों पर आधारित है। लालू प्रसाद ने कोर्ट से यह भी कहा है कि खराब स्वास्थ्य और बढ़ती उम्र की वजह से उन्हें हिरासत में रखने से सीबीआई का कोई मकसद पूरा नहीं होगा। झारखंड हाईकोर्ट ने पिछले साल अप्रैल में मामले की सुनवाई करते हुए कहा था कि lalu yadav पहले ही सजा का आधा हिस्सा काट चुके हैं। 30 अप्रैल 2022 को lalu yadav को जमानत दे दी गई थी। lalu yadav करीब तीन साल तक रांची के जेल में रहे। बिहार के डिप्टी सीएम और lalu yadav के छोटे बेटे tejashwi yadav ने कहा है कि चुनाव आ रहा है तो अब ये सब चलता रहेगा, अब ये लोग लगातार तंग करेंगे, हम लोग डरेंगे नहीं, कोर्ट में अपनी बात रखेंगे और जीतेंगे। आपको बता दें कि चारा घोटाले में चार मामले हैं, जिसमें चाईबासा ट्रेजरी केस पहला है, जिसमें सैंतीस दशमलव सात करोड़ रुपए अवैध निकासी का आरोप है। lalu yadav समेत 44 अभियुक्त बनाए गए थे, जिसमें lalu yadav को पांच साल की सजा हुई। दूसरा मामला देवघर ट्रेजरी का है, जिसमें चौरासी लाख तिरपन हजार रुपए अवैध निकासी का आरोप है। इसमें lalu yadav को साढ़े तीन साल की सजा हुई। फिर तीसरा मामला भी चाईबासा ट्रेजरी का ही है, जिसमें तैंतीस करोड़ सड़सठ लाख रुपए की अवैध निकासी का आरोप लगा और इसमें lalu yadav को पांच साल की सजा हुई। चौथा मामला दुमका ट्रेजरी का है, जिसमें तीन करोड़ तेरह लाख रुपए की अवैध निकासी का आरोप था दो अलग अलग धाराओं में सात सात साल की सजा lalu yadav को हुई है। और इस पूरे घटनाक्रम को लेकर, यानी कि lalu yadav की जमानत रद्द करने को लेकर जो बिहार में सियासत देखने को मिल रही है, उस पर बीजेपी के तरफ से भी प्रतिक्रिया आई है। बीजेपी के प्रवक्ता का कहना है कि सीबीआई एक न्यायिक प्रक्रिया के तहत लालू प्रसाद के जमानत को रद्द करने की बात कोर्ट में रख रही है। लालू प्रसाद ने स्वास्थ्य कारणों से जमानत ली थी, आज उनका स्वास्थ्य ठीक हो चुका है। वे राजनीतिक कार्यक्रमों में जा रहे हैं, चुनावी मीटिंग में जा रहे हैं, महागठबंधन की मीटिंग में जा रहे हैं, अपने गांव जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं। अगर उनका स्वास्थ्य ठीक है और सीबीआई को उनसे कोई जानकारी चाहिए और वो चाहती है कि जमानत रद्द हो, तो यह न्यायिक प्रक्रिया है। सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला करेगा उसे सभी को मानना चाहिए।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।